नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे पितृ गायत्री मंत्र के बारे में। पितृ गायत्री मंत्र पितरों का वो मंत्र है जिसको नित्य जाप करने से आप पितरों की प्रसन्नता व उनका आशीर्वाद पा सकते हैं। पितृ यानी कि जो हमारे पूर्वज स्वर्गवास हो गए हैं और जो स्वर्गवादी में निवास करते हैं, जो हमारे पूर्वज जिनके हम वंशज हैं, वो हमारे पितृ कहलाते हैं। अपने पितरों का पितृ तर्पण, पितर पूजन वेद शास्त्रों में अत्यधिक महत्वपूर्ण बताया गया है। पितरों की गति मुक्ति की हेतु पूजा पाठ, दान, जप आदि करना चाहिए। रामायण में जब राजा दशरथ को कोई संतान ना थी तो अपने कुल गुरु के आगे अश्रुओं के द्वारा बहाकर इस प्रकार रोता है, कहता है कि क्या कभी मैं पुत्र संतान के दर्शन नहीं कर पाऊंगा? क्या मैं कभी अपने पितरों का ऋण नहीं चुका पाऊंगा? क्या मेरे पश्चात मेरे सभी पितृजन अर्धकूप में लटके रहेंगे? क्या कभी हमारे पूर्वजों को कोई तिलांजलि, जलांजलि या तर्पण पिंडदान करवाने वाला उत्पन्न नहीं होगा? इस प्रकार वो अपने पूर्वजों की चिंता कर व्याकुल हो अपने कुलगुरु के सामने रोता है। पितरों का वर्णन, कथाएं, पितरों का महत्व अनेक धर्मशास्त्रों में, कथाओं में मिलता है। पितर हमारे पूर्वज होते हैं, अगर वो प्रसन्न हो जाए तो समझो हर प्रकार का कल्याण है। सभी देवी देवता प्रसन्न हैं। तभी तो कहा गया है कि माता पिता प्रथम गुरु वह हमारे भगवान होते हैं और हमारे पूर्वज हमारे पितृदेव होते हैं। माता पिता का इंसान को भक्त होना चाहिए और अपने पूर्वजों का तर्पण, पिंडदान आदि जरूर करना चाहिए। जो मंत्र हम आपको बता रहे हैं उसको नित्य जाप करने से आपको हर कार्य में लाभ प्राप्त होगा। घर में पितृ व प्रेत दोष दूर होगा। हर कार्य में आपको तरक्की मिलेगी व संतान संबंधी कोई भी दोष है वो दूर होगा और आप पितृ ऋण से मुक्त हो जाते हैं। अगर आप इसको संकल्प करके सवा लक्ष यानी सवा लाख की संख्या में करते हैं या ब्राह्मणों द्वारा करवाते हैं तो आपके पूर्वज अत्यधिक प्रसन्न होते हैं। इसका संकल्प करके आप भी नित्य सवा लक्ष में जाप कर सकते हैं।
और अगर कम संख्या में करना चाहें तो कम संख्या में भी कर सकते हैं, अपने सामर्थ्य अनुसार कि आपको कितना समय निकालना है। और इसको कृष्ण पक्ष में ही करना चाहिए। पितरों का पूजन, तर्पण, हवन, यज्ञ कृष्ण पक्ष में यानी अंधेर में ही होता है, यानी कि पूर्णिमा के बाद और अमावस्या के दिन तक ही पितरों का पूजन कार्य कर सकते हैं। अमावस्या सर्वसांधि तिथि होती है। अमावस्या को कहते हैं सभी पितृजन एकत्रित होते हैं, तो अमावस्या को ही पूजन कर्म धर्म आदि किया जाता है। लेकिन श्राद्ध पिंडदान आदि अपने पितरों की तिथि को ही किया जाता है। जिस दिन उनका दाह संस्कार होता है तो वो उनकी तिथि मानी जाती है। लेकिन सर्व पितरों का अमावस तिथि ही सर्वसांझी है। तो पितरों का मंत्र हम आपको दिखा रहे हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी है। मंत्र इस प्रकार है। ओम देवताभ्यः पितृभ्यश्च महायोगिभ्यः एव च नमः स्वाहै सबधाय नित्यमेव नमो नमः। एक बार और मंत्र को हम आपको पढ़कर सुना देते हैं। ओम देवताभ्यः पितृभ्यश्च महायोगिभ्य एव च नमः स्वाहे सवधाय नित्यमेव नमो नमः। इस मंत्र को आप देखकर भी उच्चारण कर सकते हैं और अगर आप इस मंत्र का उच्चारण नहीं कर सकते तो गायत्री मंत्र का जप आप कर सकते हैं, वो भी पितरों के निमित्त बहुत उत्तम है। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। इस प्रकार, या फिर आप छोटा ओम पितरेभ्यो नमः का भी जप कर सकते हैं। सो आज के लिए इतना ही। जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। Video ko share करें, कुछ पूछना है कमेंट करके आप पूछ सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। भगवान आपका भला करे।